स्वागत है आपका अपना इंशरेंस वाला चैनल पर आज हम बात करेंगे कि क्यों इंशरेंस हमारे और हमारे परिवार के भविशे के लिए बहुत जरूरी है तो पहला पॉइंट है फाइनिशल सीकेरटी इंशरेंस हमें आर्थिक सुरक्षा देता है अगर हमारे साथ कुछ अन्होनी हो जाती है तो यह हमारे परिवार को पैसों की मदद करता है ताकि वे अपनी घर के खर्चें, बच्चों की पढ़ाई और बाकी जरूरतें पूरी करें इंकम रिप्लेस्मेंट का मतलब होता है कि आपकी आय की कमी को पूरा करना इंशरेंस हमारी आय की कमी को पूरा करता है इसका मतलब है कि अगर हम नहीं रहते इस दिन्या में तो हमारे परिवार को वही जीवन स्थाल बनाए रखने और जरूरी खर्चों को पूरा करने में मदद करता है जो हमारी मौजगोदी में थी इंशुरेंस से हम अपने बकाया कर जैसे की होम लोन, परसनल लोन या क्रेडिर कार्ड के बिल चुका सकते हैं इससे हमारे परिवार पर कोई आर्थिक बोच नहीं पड़ता है इंशुरेंस हमारे भविश्य के लख्षयों और जिम्मेदारियों को पूरा करने में मदद करता है जैसे की बच्चों की पढ़ाई, शागी के खर्चे या बिजनस शुरू करना यह सुनिश्चित करता है कि यह सब आपके ना रहने पर भी पूरे हो सकते हैं पूरे पॉइंट इस टेक्स बेनिफेट इंशुरेंस हम अपने टेक्स में भी पायदा मिलता है पॉलिसी के लिए जो प्रीमियम हम भरते हैं उस पर टेक्स की छूट मिलते हैं और पॉलिसी का लाप जो हमारे परिवार को मिलता है वो भी टेक्स बी होता है कुछ इंशुरेंस पॉलिसी में बचट यद इवेश का आप्शन भी होता है जिससे हम समय के साथ धन जमा कर सकते हैं ये policies हमें सुरक्षा के साथ साथ समभावित return भी देती है Next and very important point related insurance is peace of mind Insurance से हमें मांसिक शांतिंग मिलती है हमें ये पता होता है कि हमारे परिवार का भविश्य सुरक्षित है चाहे हमारे साथ कुछ भी हो जाए Last point is flexibility and customization Insurance policies में flexibility होती है हम अपनी जरूरत के साथ से policies चुन सकते हैं और उसे customize भी कर सकते हैं तो दोस्तों अपने परिवार की आर्थिक सुरक्षा और मांसिक शांति के लिए आज है insurance ले इससे आप सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके जीवन के सबसे वहतपूर्ण लोग किसी भी आर्थिक कट्राई से सुरक्षित हैं हमारे चैनल को subscribe करें, like करें और अपने सवालों को comment में लिखे, धन्यवाद